Well, hello friends and welcome to another episode of Bollywood this week. Friends, आज के एपिसोड में हम रिव्यू करने वाले हैं HAPPY PHIRR BHAG JAYEGI का ट्रेलर। HAPPY PHIRR BHAG JAYEGI जब आई थी you know तब किसी को एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि ये फिल्म हिट भी हो गई। I mean Diana Penty, Ali Fazal, Jimmy Shergill कौन देखना पसंद करेगा, और साथ में हमारे पीयूष मिश्रा जी भी थे। वेल फ्रेंड्स, वो फिल्म तो एक सरप्राइज हिट थी और एक इतनी बेहतरीन हिट हुई थी। मुदस्सर अजीज की जो फिल्म है, आज भी जब लोग देखते हैं उसके फनी डायलॉग्स के वजह से, चाहे वो पीयूष मिश्रा का बेवड़ा वाला सीन हो या पाकिस्तान में you know Diana Penty जो भी धमाल मचाती है जाकर, वो सारे के सारे सीन्स गाइस देखने लायक थे, वाकई काबिल तारीफ थे। लेकिन अब जब HAPPY PHIRR BHAG JAYEGI आएगी गाइस, इसका सबसे बड़ा जो मेन पॉइंट है वो है इसका प्रोड्यूसर आनंद राय। आनंद राय जो फिल्में बनाता है, सबसे पहली बात गाइस, अगर प्रोड्यूसर ना भी हो, you know script writer भी हो, या कोई भी लेवल पे अगर आपकी फिल्म में आनंद राय का नाम जुड़ जाता है, इसका मतलब ये है गाइस वो फिल्म तगड़ी होने वाली है। अगर आपको याद नहीं तो आपको बता दूं कि तन्नू मन्नू ये सीक्वल आया था, उसके बाद किसी को एक्सपेक्ट नहीं था you know तो सीक्वल इतना हिट होगा। वो सारा डेढ़ सौ करोड़ चला गया था क्योंकि उसका कंटेंट अच्छा था। रांझना ले लो आनंद राय की, या फिर साला खड़ूस ले लो, जो भी फिल्मों से आनंद राय उनकी वाइफ जुड़ती है, सारी की सारी फिल्मों की कंटेंट बेहतरीन रहती है, इतना तो गारंटी है। और फ्रेंड्स, इसका जो ट्रेलर है ये दो ढाई मिनट में आपको ऐसा इंप्रेस करके जाता है। I mean Sonakshi Sinha की फिल्में you know sir पैर के ऊपर से चली जाती है, लेकिन ये पहली फिल्म है बहुत सालों के बाद सोनाक्षी सिन्हा जहां पर अच्छी लग रही है, काफी बबली वाइब्रेशियस लग रही है, और जिमी शेरगिल और पीयूष मिश्रा ने ये ट्रेलर में जो भसड़ मचाई हुई है, absolutely amazing. I mean trailer की शुरुआत होती है सोनाक्षी सिन्हा को कोई चाइनीज you know kidnap कर लेता है और you know उसके वजह से कुछ काम उल्टा पुल्टा हो जाता है, जिसके कारण सोनाक्षी सिन्हा को बंदी बना लिया है वहां पे। वो बोलती भी है, भाई जो जिस बंदी को ढूंढ रहा वो बंदी मैं नहीं, मैं वो हैप्पी नहीं हूँ। I mean Punjab के हर दूसरे घर में दूसरी तीसरी लड़की हैप्पी रहती है, इसका मतलब जो तू हैप्पी ढूंढ रहा वो मैं नहीं हूँ। उसके बाद जिमी शेरगिल, इसकी शादी you know पहले पार्ट में होते होते रह गई थी, अब फिर वो शादी करने जा रहा है। उसके बाद पीयूष मिश्रा कैसे आ जाता है पाकिस्तान का you know, अ, क्या बोलते हैं इंस्पेक्टर, वो पता नहीं, उन लोग को भी अरेस्ट कर लेते हैं वहाँ चाइना में, और किस तरह से वहाँ पे एक you know गोल चक्री चलती है, वो देखने लायक बनती है। एक नया कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किया गया है सरदार जी का। सडनली ये फिल्म रहती है, इसका ट्रेलर, ये एक लव ट्रायंगल बन जाती है between Jimmy Shergill, Punjabi boy, and in the middle Sonakshi Sinha. लड़का बोलता अरे मैं गिल हूं, तो जिमी शेरगिल बोलता अगर तू गिल है तो मैं शेरगिल हूं। काफी अच्छे डायलॉग है फिल्म में। वो चीनी बोलता है अब तुम दोनों इसके साथ जाओ, माकाचू लेके जाओ साथ में इसको। <laughs> तो बोलता है तेरा नाम माकाचू है, ऑब्वियसली बीबी के माकी चू था, इसमें बोलते तेरा नाम माकाचू है। काफी फैंटास्टिक डायलॉग है। और उसके बाद दोनों जिमी शेरगिल और you know हमारे पीयूष मिश्रा दारू पीते हुए उसको उर्दू में बोलता है और बोलता है, तू मेरे जख्मों पे अपनी उर्दू रगड़ रहा है। वो काफ़ी अच्छा डायलॉग है। Sonakshi Sinha is looking very nice कुछ डांस सीक्वेंसेस भी दिखाए गए इस ट्रेलर में, बहुत अच्छा दिखता है। लेकिन इनकी तलाश है असली हैप्पी की, जो कि है Diana Penty. Yes friend, trailer के एंड में डायना पेंटी और अली फजल भी आते हैं और दोनों एक प्लान बनाते हैं, काफ़ी खुफिया प्लान। वो प्लान क्या है तो फिल्म देखने के बाद पता चलेगा। Jimmy Shergill मुच्छी लगा लेता है, पीयूष मिश्रा को बुरखा पहना देते हैं, सोनाक्षी सिन्हा को अलग गेटअप, you know Punjabi को अलग गेटअप, अली फजल और डायना पेंटी को अलग गेटअप, और you know ये जितने भी लोग हैं, छह के छह लोग you know एक मिशन पे निकल जाते हैं। लास्ट का जो डायलॉग है तो ट्रेलर हमें छोड़ के जाता है, you know Jimmy Shergill मुच्छी लगा के बोलता है चाइनीज इंस्पेक्टर को, you and my you are having affair with my wife, Labrador affair, you both are Labradors. वो बोलते हैं अबे लैब्राडोर नहीं लेस्बियन अफेयर है। काफी फैंटास्टिक डायलॉग्स लिखे हैं, I think Himanshu Arora ने लिखे हैं, बहुत बेहतरीन डायलॉग्स लिखे हैं guys. And this is the same team that is working on Zero guys. So just imagine Zero के भी डायलॉग्स और उसका नरेशन कितना इंटरेस्टिंग होगा। इनकी फिल्मों की जो स्क्रिप्ट रहती है, सब प्लॉट्स रहती है, काफी इंगेजिंग रहती है। I mean एक छोटा सा सीन किस तरह से बेहतरीन तरीके से अगर अच्छे से लिखा गया तो स्क्रीन पर देखने को मजा आता है। काफी बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है इस ट्रेलर में। All in all I think Bangkok में फिल्म शूट हुई है, बैंकॉक के लोकेशंस, वहाँ पे चेस सीक्वेंसेस और किस तरह से you know Sonakshi Sinha का इंट्रोडक्शन होता है इस ट्रेलर में और एक नया सरदार जी कैरेक्टर आया है, वो काफी इंटरेस्टिंग लगता है। ये फिल्म गाइस एक हिट है, गारंटी डिक्लेयर है। अब क्या ये फिल्म हिट से ऊपर उभर के आती है, क्या जनता उसे अपने सराखों पर रखती है, ये फिल्म के कंटेंट पर डिपेंड करेगा। ऑल इन ऑल HAPPY PHIRR BHAG JAYEGI, फिर से भाग जाएगी trailer is an absolute delight. Link देता हूँ डिस्क्रिप्शन में, देखो, बताओ मुझे मजा आया कि नहीं आया। एपिसोड में मजा आया तो क्या करना है, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो, सब्सक्राइब कीजिए। Aamir Ansari signing off. You gonna see me very soon. Till then, as I always say, stay cool man.